आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। देश भर में हनुमान जन्मोत्सव आज श्रद्धा के साथ मनाया जा रहा है। इस अवसर पर मंदिरों में पूजा अर्चना के साथ ही जगह जगह भण्डारों का आयोजन भी किया जा रहा है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने देशवासियों को हनुमान जयंती की शुभकामनाएँ दी हैं। श्री मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए गुजरात के मोरबी में 108 फीट ऊंची हनुमान प्रतिमा का अनावरण किया। यह प्रतिमा चार धाम परियोजना के तहत देश की चारों दिशाओं में स्थापित की जा रही चार प्रतिमाओं में से दूसरी प्रतिमा है। इस प्रतिमा को पश्चिम में मोरबी में बापू केशवानंद जी के आश्रम में स्थापित किया गया है और इसी श्रृंखला में पहली प्रतिमा 2010 में उत्तर में शिमला में स्थापित की जा चुकी है। वहीं दक्षिण में रामेश्वरम की प्रतिमा का कार्य भी शुरू हो चुका है। प्रदेश में हनुमान जन्मोत्सव श्रद्धा और आस्था के साथ मनाया जा रहा है। सुबह से ही मंदिरों में पूजा अर्चना के साथ ही भंडारे और अन्य कार्यक्रम भी आयोजित किए जा रहे हैं। राजधानी भोपाल में इस अवसर पर बड़ी संख्या में श्रद्धालु मंदिरों में पूजा अर्चना कर रहे हैं। इंदौर, ग्वालियर, रीवा, उज्जैन, सतना, रतलाम, होशंगाबाद सहित राज्य के सभी जिलों में हनुमान जन्मोत्सव धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने आज आयुष्मान भारत योजना के चार वर्ष पूरा होने पर वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से एक लाख केंद्रों पर ई संजीवनी टेली कंसल्टेशन सुविधा की शुरुआत की। ई संजीवनी सुविधा से आम नागरिक देश के बड़े डॉक्टरों से सलाह ले सकेंगे। इस अवसर पर डॉक्टर मांडविया ने कहा कि स्वास्थ्य और देखभाल केंद्र आने वाले दिनों में स्वास्थ्य के क्षेत्र में बड़ी क्रांति लाएंगे। देश में इस समय एक लाख सत्रह हजार से अधिक स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र काम कर रहे हैं। श्री मांडविया ने कहा कि प्रधानमंत्री ने स्वास्थ्य क्षेत्र को प्राथमिकता दी है। उन्होंने कहा कि देशवासी स्वस्थ रहेंगे तभी राष्ट्र प्रगति करेगा। उन्होंने बताया कि 18 से 23 अप्रैल के बीच देश के प्रत्येक प्रखंड में स्वास्थ्य मेला आयोजित किया जाएगा। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने घोषणा की है कि प्रसिद्ध पर्यटन स्थल खजुराहो को वंदे मातरम ट्रेन से जोड़ा जाएगा और यहां दूसरी ट्रेनों की सुविधाएं भी बढ़ाई जाएंगी। श्री वैष्णव ने कल खजुराहो में कहा कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI का प्रयास है कि देश की कला, संस्कृति और धरोहरों का संरक्षण हो और पर्यटन स्थलों का तेजी से विकास किया जाए। उन्होंने खजुराहो के विकास कार्यों को लेकर जनप्रतिनिधियों और जिला अधिकारियों से बातचीत भी की है। रेल मंत्री आज Jhansi Khajuraho national railway highway का अवलोकन भी कर रहे हैं।
प्रदेश के सभी विकास खंडों में 18 से 30 अप्रैल तक स्वस्थ मेले का आयोजन किया जाएगा। इस मेले इन मेलों में विशेषज्ञ डॉक्टर लोगों का निशुल्क स्वास्थ्य परीक्षण करेंगे। इन मेलों में औषधियों का वितरण भी निशुल्क किया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री प्रभुराम चौधरी ने कल भोपाल में पत्रकारों को बताया कि आजादी के अमृत महोत्सव में प्रदेश के सभी विकास खंडों में स्वास्थ्य मेलों का आयोजन होगा। इनमें लोगों के स्वास्थ्य परीक्षण के साथ ही निशुल्क जांच और औषधियों का वितरण किया जाएगा। उन्होंने बताया कि इन मेलों में आयुष्मान कार्ड और विशिष्ट स्वास्थ्य पहचान पत्र भी उपलब्ध कराए जाएंगे। राष्ट्रव्यापी कोविड टीकाकरण अभियान के अंतर्गत अब तक देश में एक सौ छियासी करोड़ अड़तीस लाख से अधिक टीके लगाए गए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि पिछले 24 घंटे में छह लाख नवासी हजार से अधिक टीके लगाए गए। इस दौरान नौ सौ पचहत्तर नए मामले सामने आए हैं। देश में इस समय ग्यारह हजार तीन सौ छियासठ संक्रमितों का इलाज चल रहा है। स्वस्थ होने की दर अठानवे दशमलव सात छह प्रतिशत है। आईपीएल क्रिकेट में आज दो मैच खेले जाएंगे। पहला मैच मुंबई के ब्रबॉर्न स्टेडियम में दोपहर बाद साढ़े तीन बजे लखनऊ सुपर जायंट्स और मुंबई इंडियंस के बीच होगा। दूसरे मैच में मुंबई के ही वानखेड़े स्टेडियम में शाम साढ़े सात बजे दिल्ली कैपिटल्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर आमने सामने होंगे। अब कुछ समाचार संक्षेप में। खरगोन में पिछले दिनों हिंसा के बाद स्थिति अब पूरी तरह नियंत्रण में है। आज सुबह दस बजे से बारह बजे तक यहां कर्फ्यू में ढील दी गई। राज्यसभा सांसद कैलाश सोनी आज आगरमालवा जिले के सुसनेर में अटल टिंकरिंग लैब का शुभारंभ करेंगे। शिवपुरी जिले में करीब एक महीने बाद तीन नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर पवन जैन ने बताया कि सभी लोगों को कोरोना गाइडलाइन का पालन करने के निर्देश दिए गए हैं। और केंद्रीय इस्पात और ग्रामीण विकास मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते 18 अप्रैल को रीवा जिले के दौरे पर आएंगे। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।